दोस्तों, क्या आपको पता है कि भारत का सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा आदमी कौन है? नहीं पता? चलिए खैर, कोई बात नहीं। कम से कम इतना तो बता ही सकते हैं कि एक इंसान एक ज़िंदगी में कितना पढ़ सकता है या ज़्यादा से ज़्यादा कितनी डिग्रियाँ ले सकता है। आज जिस जीनियस की हम बात कर रहे हैं, वो एग्ज़ाम में कभी फेल ही नहीं हुआ, बल्कि दो बार UPSC क्लियर किया। हमारा दावा है, आज तक आपने इतना रोमांचक वीडियो नहीं देखा होगा। आज हम आपको भारत के सबसे ज्यादा पढ़े लिखे इंसान के बारे में बताने वाले हैं। आप उनकी योग्यता जानकर हैरान रह जाएँगे कि भला एक इंसान इतना कैसे पढ़ सकता है। उन्होंने पूरी दुनिया की 40 से ज्यादा यूनिवर्सिटी से डिग्री ली। हम लोगों को एक डिग्री लेने में कितना पढ़ना पड़ता है और इन भाई साहब ने तो डिग्री की लाइन ही लगा दी। तो सोचिए इन्हें कितना पढ़ना पड़ा होगा। इस रोमांचक आदमी के बारे में जानने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा। भारत के श्रीकांत जिचकर के नाम भारत में सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा होने का रिकॉर्ड है, क्योंकि उनके पास सबसे ज्यादा डिग्री है। इतना ही नहीं, उनका नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भी भारत के सबसे योग्य व्यक्ति के रूप में दर्ज है। क्या किसी को पढ़ाई का इतना शौक भी हो सकता है? श्रीकांत जी ने जीवन भर पढ़ाई ही नहीं की। वे गजब के प्रतिभाशाली और क्रिएटिव इंसान भी थे, जिन्होंने जीवन के हर क्षेत्र में अपनी योग्यता के झंडे गाड़े। 14 सितंबर उन्नीस सौ चौवन को नागपुर, महाराष्ट्र में श्रीकांत का जन्म हुआ था। लेकिन किस्मत का खेल देखिए, साल 2004 में सिर्फ 50 साल की उम्र में एक कार एक्सीडेंट में उनकी मौत हो गई। भले ही आज वो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनके रिकॉर्ड शायद ही कोई तोड़ पाए। डॉक्टर श्रीकांत ने 42 से अधिक यूनिवर्सिटी से एग्जाम दिए और 20 से ज्यादा डिग्रियाँ हासिल की। आप सुनकर चौंक जाएँगे, ज्यादातर डिग्रियाँ उन्होंने फर्स्ट डिवीजन से पास की और साथ-साथ 28 गोल्ड मेडल भी जीते। उन्होंने साल 1972 से 1990 के बीच में उन्होंने हर साल गर्मी और ठंड में कुल मिलाकर 42 यूनिवर्सिटी की परीक्षाएँ दी। उन्होंने सबसे पहले एमबीबीएस एमडी की डिग्री हासिल की और अपने करियर की शुरुआत एक डॉक्टर के रूप में की। इसके बाद कानून की पढ़ाई के लिए LLB, post graduation in international law LLM की डिग्री ली। उन्होंने लोक प्रशासन, मनोविज्ञान, अर्थशास्त्र, संस्कृत, इतिहास, इंग्लिश साहित्य, दर्शन शास्त्र, राजनीति शास्त्र, प्राचीन भारतीय इतिहास, संस्कृति और पुरातत्व, इन 10 सब्जेक्ट में मास्टर की डिग्री हासिल की। इसके अलावा master in business administration, DBM, MBA की डिग्री ली। पत्रकारिता के क्षेत्र में जर्नलिज्म की डिग्री ली। संस्कृत में डीलिट की उपाधि प्राप्त की। दोस्तों, सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने 1978 में सिविल सर्विसेज की परीक्षा दी, जिसमें उन्हें आईपीएस विभाग मिला, लेकिन उन्होंने आईपीएस ज्वाइन नहीं किया और 2 साल बाद फिर से सिविल सर्विसेज परीक्षा देकर आईएएस बने। लेकिन ये जीनियस आईएएस की नौकरी में ज्यादा नहीं रहा और 4 महीने बाद ही इस्तीफा देकर चुनाव लड़ने निकल गया। पढ़ाई में सारे रिकॉर्ड तोड़कर झंडा गाड़ने के बाद उन्होंने राजनीति में जाकर भी रिकॉर्ड तोड़ दिया। महज 25 साल की उम्र में MLA बनकर सबसे कम उम्र में MLA बनने का रिकॉर्ड बनाया। आगे चलकर वो गवर्नमेंट मिनिस्टर भी बने।
मंत्री के रूप में एक समय चौदह से अधिक विभागों का वो काम देखते थे। इस प्रकार डॉक्टर श्रीकांत का राजनीतिक सफर भी शानदार रहा। डॉक्टर श्रीकांत को पढ़ने का बहुत शौक था। उनके पास बावन हजार से अधिक किताबों की पर्सनल लाइब्रेरी थी। डॉक्टर श्रीकांत को गीता, उपनिषद, वेद पुराण आदि ग्रंथों का गहरा ज्ञान था। ऐसा नहीं है कि डॉक्टर जिचकर सिर्फ एक किताबी कीड़ा ही थे। बहुमुखी प्रतिभा के धनी डॉक्टर जिचकर एक painter, professional photographer, stage actor और शिक्षाविद भी थे। इतने ज्ञानी और प्रतिभावान होने के बाद भी डॉक्टर जिचकर ने इंडिया को ही अपनी कर्मभूमि बनाया और देशवासियों की सेवा करने का फैसला किया। ये हम सब के लिए बहुत गर्व की बात है। काश ये जीनियस आज हमारे बीच होता। हम इस जीनियस को दिल से सलाम करते हैं। दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।